नमस्ते बच्चों, Naya Raasta chapter 26। मीनू के विवाह की तैयारियां शुरू हो गई थी। विवाह के लिए पंडाल की सजावट दस हजार रुपयों में तय कर ली गई थी। जैसे ही उसे पता चला कि दस हजार रुपये केवल पंडाल की सजावट पर खर्च होंगे, चंद खंडों की सजावट के लिए पैसों की बर्बादी, उसे यह सब पसंद नहीं था। सायंकाल जब दयाराम जी घर में आए तो उसने सबसे पहले उनसे यही प्रश्न पूछा, पिताजी, कुछ ही घंटों की रौनक के लिए आप दस हजार रुपयों की बर्बादी क्यों कर रहे हैं? उचित यही होगा कि इनमें से पाँच हजार रुपये आप किसी गरीब बेसहारा को दे दें, जो इन पैसों से अपना कोई काम शुरू करे। गरीब बेसहारा व्यक्ति जिंदगी भर आपको दुआएं देगा। किसके विवाह की तैयारियां शुरू हो गई थी? हाँ, मीनू की विवाह की तैयारियां शुरू हो गई थी। मीनू ने किस बात का विरोध किया? मीनू को पता चला कि उसकी शादी में केवल पंडाल की सजावट के लिए दस हजार रुपये खर्च किए जाएंगे। मीनू ने पहले ही पिताजी से कहा था कि उसे किसी भी प्रकार की फिजूल खर्च पसंद नहीं है, यानी सजावट के लिए पैसों की बर्बादी मीनू को अच्छी नहीं लगी, इसलिए उसने इसका विरोध किया। Meenu came to know that 10,000 rupees will be spent for the decoration of the pandal only for her wedding. Meenu had already told her father that there is no need for any unnecessary expenses. She did not like wasting money for decoration. That is why she opposed it. सायंकाल जब पिताजी घर आए तो मीनू ने उनसे क्या कहा? शाम को जब दयाराम जी घर आए तो मीनू ने सबसे पहले उनसे यह प्रश्न किया कि वे कुछ ही घंटों के रौनक के लिए दस हजार रुपयों की बर्बादी क्यों कर रहे हैं। मीनू ने पिताजी को क्या सुझाव दिया? मीनू ने पिताजी को सुझाव देते हुए कहा कि उचित यही होगा कि इनमें से पाँच हजार रुपये वे किसी गरीब बेसहारा व्यक्ति को दे दे, जो इन पैसों से अपना कोई काम शुरू कर सके। गरीब बेसहारा व्यक्ति जिंदगी भर आपको दुआएं देगा।
When Dayaramji came home in the evening, Meenu first asked him why he is wasting 10,000 rupees for the pomp and show for few hours. Meenu suggested her father that it was better to give 5000 rupees for a destitute person rather than wasting the money unnecessarily. If it is given to such a person, he will pray for you the rest of his life. Third paragraph. ये सब बातें मीनू एक ही सांस में बोल गई। उसकी ये सब बातें सुनकर दयाराम जी कुछ सोच विचार में पड़ गए। कुछ क्षण बाद वे बोले, मीनू बेटी, दुनियादारी के लिए भी बहुत कुछ करना पड़ता है। बिना सजावट के आजकल शादी में रौनक कहाँ आती है? परंतु पिताजी, चंद खंडों के लिए दस हजार की बर्बादी मैं पसंद नहीं करूंगी, मीनू ने स्पष्ट शब्दों में कह दिया। मीनू के सुझाव को सुनकर कुछ सोच विचार कर दयाराम जी ने क्या कहा? दयाराम जी बोले कि बेटी, दुनियादारी के लिए भी बहुत कुछ करना पड़ता है। सजावट के बिना शादी में रौनक नहीं आती है। पिताजी के ये शब्द सुनकर मीनू ने स्पष्ट शब्दों में क्या कहा? मीनू ने कहा कि चंद खंडों के लिए दस हजार की बर्बादी वह पसंद नहीं करेगी। Father told that a lot has to be done for the society also. Without decoration, the wedding does not be attractive. Meenu के विवाह में दस दिन शेष बचे थे। घर में अनेक प्रकार की तैयारियां चल रही थी। मीनू बाहर चौक में बैठी मशीन से सिलाई कर रही थी, तभी उसे किसी परिचित का नमस्ते दीदी का स्वर सुनाई पड़ा। जैसे ही उसने अपनी नज़र उठाई, वह विस्मित सी देखती रह गई। अरे यह क्या, ये तो राजू का चचेरा भाई मनोहर है। इसका एक पैर कटा हुआ है, सीधे हाथ की दो अंगुलियां भी गायब है। ये क्या हो गया इसे? मीनू उसकी इस हालत को देखकर परेशान सी हो गई थी। तब तक मनोहर उसके समीप आ गया था। मीनू ने मनोहर को बैठने के लिए कहा। उसने अपनी बैसाखी दीवार के सहारे एक कोने में खड़ी कर दी और स्वयं पास में पड़े एक पलंग पर बैठ गया। मीनू ने उससे पूछा, मनोहर ठीक तो हो ना? क्या ठीक दीदी, आप तो देख ही रही हो, उसने उदास स्वर में उत्तर दिया। ये सब क्या हो गया? मीनू ने मनोहर की पीड़ा समझते हुए पूछा। ये सब समय का फेर है दीदी।
मेरे भाग्य में यही सब लिखा था। मुझे एक फैक्ट्री में नौकरी मिल गई थी। मैं अपने को बहुत खुशनसीब समझ रहा था कि मुझे इतनी छोटी उम्र में ही नौकरी मिल गई, परंतु ईश्वर को ये सब मंजूर नहीं था। एक दिन काम करते करते मेरा पैर मशीन में आ गया, साथ ही सीधे हाथ की दो अंगुलियां भी कट गई। ये तो बहुत बुरा हुआ। मीनू भी उसकी बातें सुनकर उदास हो गई थी। दूसरे ही क्षण मनोहर के चेहरे पर प्रसन्नता की लहर दौड़ गई। वह मुस्कुराते हुए बोला, दीदी, मैंने सोचा आजकल शादी का काम होगा, मैं भी कुछ काम कर आऊँगा। तुम क्या काम कर सकते हो मनोहर? उसी पल मीनू को लगा कि उसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, इसलिए उसने बात संभालते हुए कहा, आजकल तुम क्या कर रहे हो? मैं तो घर में खाली बैठा हूँ दीदी, मुझ अपाहिज को कौन नौकरी देगा? देखो बच्चों, परिचित स्वर किसका है? वह यहाँ पर क्यों आया है? मीनू की शादी में केवल दस दिन बचे थे। वह बरामदे में बैठकर सिलाई कर रही थी। तब वहाँ मीनू से मिलने राजू का चचेरा भाई मनोहर आया था। मीनू की शादी का काम करने आया था मनोहर। There were only 10 days left for Meenu's wedding. While she was sitting in the veranda and sewing, Raju's cousin Manohar came there. He came to do some work in association with Meenu's wedding. Meenu उस व्यक्ति को देखकर चकित क्यों हो गई? मनोहर का एक पैर कटा हुआ था, सीधे हाथ की दो अंगुलियां भी गायब है। मीनू उसकी हालत देखकर परेशान सी हो गई। Manohar's one leg was amputated. Two fingers of right hand were also missing. Meenu got upset seeing his condition. मनोहर के साथ क्या घटना घटी थी? मनोहर को एक फैक्ट्री में नौकरी मिल गई थी। वह अपने को बहुत खुशनसीब समझ रहा था कि उसे इतनी छोटी उम्र में ही नौकरी मिल गई, लेकिन दुर्भाग्यवश एक दिन काम करते समय उसका पैर मशीन में आ गया, साथ ही सीधे हाथ की दो अंगुलियां भी कट गई। Manohar told Meenu about his bad luck. Manohar got a job in a factory. He was feeling very lucky that he got a job at an young age.
But unfortunately, one day his leg got between the machine while working. Along with that, two fingers of straight hand were also cut. दूसरे ही क्षण मनोहर के चेहरे पर प्रसन्नता की लहर दौड़ गई। क्यों? मनोहर ने सोचा कि मीनू का विवाह है, इसलिए उसे कुछ काम वहां मिलेगा। यह बताते समय वह प्रसन्न नजर आया। Manohar thought that he would get some work in Meenu's wedding. He appeared to be happy while telling this. तुम क्या काम कर सकते हो मनोहर? इस प्रश्न के बाद मीनू को ऐसा क्यों लगा कि उसे उससे यह प्रश्न नहीं पूछना चाहिए था? मनोहर एक अपाहिज व्यक्ति है। उसके साथ एक दुर्घटना हुई थी। वह अब बहुत दुखी है। एक काम मांगते हुए आया है। मीनू ने मनोहर से यह पूछा कि वह क्या कर सकता है, यानी इस प्रश्न में उसकी शारीरिक कमियों के बारे में मीनू ने सूचित किया है। एक अपाहिज से ऐसा प्रश्न करना उचित नहीं है। Meenu asked Manohar unintentionally what work he could do there. Soon she thought that she should not have asked such question. Manohar is a disabled person. He had met with an accident. Now he is very sad. He came to ask for some work in Meenu's house since it was her wedding. Meenu ने अपनी इस बात को किस प्रकार संभाला? मनोहर ने क्या उत्तर दिया? मीनू ने अपनी बात संभालते हुए पूछा कि आजकल वह क्या कर रहा है। उसने जवाब दिया कि उसके जैसा अपाहिज को कोई नौकरी नहीं देता, इसलिए वह कोई काम नहीं करता है। Meenu handled the situation and asked what he is doing nowadays. He replied that nobody will give job to a disabled person like him, so he is not doing any work. मैं तो घर में खाली बैठा हूँ दीदी, मुझ अपाहिज को कौन नौकरी देगा? मनोहर के इन शब्दों में मजबूरी का एहसास स्पष्ट था। मीनू के हृदय में बचपन से ही अपंगों के लिए दया की भावना थी, परंतु मनोहर को तो वैसे भी वह बचपन से ही जानती थी, इसलिए उसकी यह हालत उससे देखी नहीं जा रही थी।
मीनू ने मन ही मन निश्चय किया कि वह किसी न किसी रूप में मनोहर की सहायता अवश्य करेगी। विवाह के फालतू खर्च में से कुछ रुपए बचाकर अपाहिज मनोहर की सहायता करने का उसने संकल्प लिया। रात में बिस्तर पर पड़े पड़े मीनू यही सोचती रही कि न जाने हमारे देश में ऐसे कितने अपंग लोग हैं। यदि प्रत्येक संपन्न व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में किसी एक की सहायता कर उसे छोटा सा काम करा दे तो हमारे देश में इन अपंगों की बेरोजगारी की समस्या दूर हो जाएगी। परंतु ऐसे कितने लोग हैं जो किसी गरीब की मदद करते हैं। पैसे वाले लोग अपने नाम के लिए बहुत कुछ लुटा देते हैं, परंतु ऐसे लोगों की मदद कौन करता है? तो बच्चों, मीनू ने मन ही मन क्या निश्चय किया? मीनू ने निश्चय किया कि अपने विवाह के फालतू खर्च में से कुछ रुपए बचाकर मनोहर की मदद करेगी। इसमें उसकी कौन सी चारित्रिक विशेषता दिखाई पड़ती है? मीनू को अपंगों के लिए दया की भावना थी। मीनू एक स्वाभिमानी और उदार चरित्र वाली युवती थी। उसमें गरीबों और बेसहारों की सहायता करने की चाह है। मीनू की उदारता के कारण ही अपंग मनोहर की जिंदगी में सुधार आई। पैसे की बर्बादी भी उसे पसंद नहीं है। Meenu decided to help Manohar by saving some money from the extra expenditure of her marriage. Meenu had a feeling of sympathy for disabled people. Meenu was a young woman with a proud and generous character. She wanted to help the poor and destitute. It was Meenu's generosity that brought change in Manohar's life. रात में बिस्तर पर पड़े पड़े मीनू के मन में कौन कौन से कल्याणकारी विचार उत्पन्न हुए? हाँ, मीनू सोचती है कि हमारे देश में मनोहर के तरह बहुत अपाहिज लोग हैं। मीनू सोचती है हर एक संपन्न व्यक्ति अगर किसी एक बेसहारे व्यक्ति को छोटा सा काम दिलाकर उनकी सहायता करे तो हमारे देश में अपंगों की बेरोजगारी की समस्या दूर हो जाएगी। Meenu thought that there are many handicapped people like Manohar in our country. And she also thought that if every rich person helps one destitute person by providing them any work, then the problem of unemployment of the handicapped in our country will be solved.
पलंग पर पड़ी पड़ी मीनू यही सोचती रही कि मनोहर की किस रूप में सहायता की जाए। यदि उसे रुपए दे दिए जाए तो कहीं वह वैसे ही उन रुपयों को खर्च न कर दे, और यदि उसे कोई काम भी कराया जाए तो कौन सा? यह अपाहिज हर कार्य को तो कर नहीं सकता। सोचते सोचते मीनू के मस्तिष्क में यह विचार आया कि मनोहर के लिए पान की दुकान कराना ही उचित होगा। एक पैर न होने के कारण वह चल फिर तो सकता नहीं, फिर सीधे हाथ की दो अंगुलियां नहीं है तो क्या हुआ, बाकी तीन अंगुलियों के सहारे वह पान तो लगा ही सकता है और पाँच हजार रुपयों में पान की दुकान आसानी से खोली जा सकती है। प्रातः होते ही मीनू ने अपना सुझाव अपने माता पिता को सुनाया। उन दोनों को भी मीनू का सुझाव उचित लगा। उन्हें अपनी बेटी पर गर्व था। इतनी स्वाभिमानी व उदार चरित्र की बेटी पाकर वे अपने को धन्य महसूस कर रहे थे। मनोहर को मीनू के घर के सामने ही पान की दुकान खुलवा दी गई। मीनू की इस दया भावना ने मनोहर की जिंदगी सुधार दी। दूसरे दिन सुबह मीनू ने पिताजी को क्या सुझाव दिया? मीनू अपने पलंग पर लेटे लेटे मनोहर की सहायता करने के संबंध में सोचती रहती है। तभी उसके मन में यह विचार आता है कि मनोहर को पान की दुकान खुलवा दी जाए। एक पैर न होने के कारण वह चल फिर तो सकता नहीं, फिर सीधे हाथ की दो अंगुलियां नहीं है, लेकिन बाकी तीन अंगुलियों के सहारे वह पान तो लगा ही सकता है और पाँच हजार रुपयों में पान की दुकान आसानी से खोली जा सकती है। Meenu lay on her bed thinking about helping Manohar. Then she thought, how could she help a person like Manohar? He cannot walk because he has only one leg and he does not have two fingers of straight hand. Meenu thought opening a pan masala shop would help a person like Manohar. And a pan masala shop could be opened easily for rupees 5000. Meenu's parents liked this suggestion and they were proud of their daughter. शेष छह दिन भी यूं ही व्यतीत हो गए और मीनू के विवाह का दिन भी आ ही गया। विवाह न करने के कारण समाज के अपशब्द सुनने वाली मीनू आज दुल्हन के रूप में कितनी सुंदर लग रही थी। मीनू दुल्हन बनी, उसकी डोली सजी और अपने पिया संग ससुराल को चल दी। मीनू को पा लेने पर अमित भी अब अपने को भाग्यशाली अनुभव कर रहा था।
दुल्हन के रूप में सजी मीनू आज साधारण पढ़ी मीनू नहीं, वरन एक प्रसिद्ध वकील मीनू थी, जिसने आत्मविश्वास व लगन से विशेष ख्याति प्राप्त कर ली थी। आज वह अपनी उस मंजिल तक पहुंच चुकी थी जिसकी उसे तलाश थी। विवाह के लिए तैयार मीनू कैसी लग रही थी? दुल्हन के रूप में सजी मीनू बहुत सुंदर लग रही थी। मीनू आज साधारण पढ़ी मीनू नहीं, वरन एक प्रसिद्ध वकील मीनू थी, जिसने आत्मविश्वास व लगन से विशेष ख्याति प्राप्त कर ली थी। Finally, Meenu got married and she moved to her in-laws' house. Now she is not an ordinary educated girl, but she is a famous advocate. Thus she was able to achieve her ambitions in life. अब इस लेसन के प्रश्नोत्तर और शब्दार्थ दिए गए हैं, अच्छी तरह से पढ़ना बच्चों। धन्यवाद।